नमस्कार, स्वागत है आपका Voice of Transport में और आज हम आपके सामने लेकर आए हैं ओला की एक और खबर। हमेशा आप देखते हैं कि Voice of Transport पर ओला के और ola uber जैसी कंपनियों के जो <clears throat> उनके चालकों के साथ जो दिक्कतें हैं वो हम बताते रहते हैं, लेकिन आज फिर एक खबर हम आपके सामने लेकर आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह जो खबरें लगातार जो क्राइम से रिलेटेड खबरें होती हैं, यानी एक चालक जो ओला के साथ काम करता है तो वो लगातार किस तरह परेशान है, किस तरह उसका शोषण हो रहा है, यहाँ पर इस खबर में हम आपको बताने जा रहे हैं। क्राइम अगर बात करें तो जब ओला का हम नाम लेते हैं तो जो गाड़ियां लूटना, चालकों के साथ पिटाई का मामला, ये अब खबर बहुत बड़ी है, लेकिन ये खबर एक आम सी लगती है क्योंकि आए दिन इस तरह की इतनी खबरें आ जाती हैं कि इसके बारे में विस्तार से बात करना ऐसा लगता है कि हमने पुरानी ही कोई खबर आपको चला रहे हैं, क्योंकि आए दिन कोई ना कोई नई खबर आती रहती है और तरीके वही होते हैं, लेकिन उस, उनका शिकार नया होता है, चालक नया होता है, गाड़ी नहीं होती है। अब अगली खबर कौन सी है क्राइम से रिलेटेड ओला की, वो अब आपको बताकर चलते हैं। आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे पर मंगलवार की भोर बदमाशों ने तमंचे के बल पर चालक से ओला कैब लूट ली। अपराधियों के हौसले आप देख सकते हैं कितने बुलंद हैं। तमंचा, बंदूक, गोली, चक्कू, कुछ भी औजार लेकर आराम से गाड़ियां लूट ली जाती हैं और चालक को देना पड़ता है क्योंकि अपनी जान सबको प्यारी है। उसे रास्ते में उतारकर भाग निकले बदमाश चालक का मोबाइल भी लूट कर ले गए। उसने किसी तरह घटना की सूचना 100 नंबर और अपने ऑफिस में दी। मौके पर पहुंची डौकी पुलिस ने बदमाशों की तलाश की पर सुराग नहीं मिला। हर बार की तरह यहां भी सुराग फिलहाल नहीं मिला। चालक विजय शर्मा जो नागला दत्ता के रहने वाले हैं, उन्होंने बताया कि चार लोगों ने नई दिल्ली में आगरा जाने के लिए ऑनलाइन ओला बुक की। रात करीब बारह बज के तीस मिनट यानी करीब साढ़े बारह बजे वह इन युवकों को दिल्ली से आगरा के लिए हुंडई कार संख्या UPSC ET four three eight three लेकर निकले। यमुना एक्सप्रेसवे के रास्ते इनर रिंग रोड होते हुए आगरा की ओर आए। तभी सवारी बनकर बैठे बदमाशों ने उससे कार को बीजामई गांव चलने को कहा। चालक ने बताया कि उसने गांव नहीं देखा है, तो उन्होंने चालक को आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर चलने को कहा। ग्राम बीजामई के पास लघुशंका के बहाने सभी बाहर निकले। इसके बाद तमंचा दिखाकर चालक को चालक से मोबाइल तो तीन हजार रुपए छीन लिया। फिर धक्का देकर गिराने के बाद गाड़ी को लेकर भाग गए। इसके बाद चालक ने एक व्यक्ति को रोककर उसके मोबाइल से पुलिस कंट्रोल रूम और अपनी कंपनी में फोन कर घटना की जानकारी दी।
मौके पर पहुँची डॉकी पुलिस ने बदमाशों की तलाश की, लेकिन वे हाथ नहीं आ सके। पुलिस ने पड़ताल के दौरान गाड़ी की लोकेशन ट्रेस की तो फतेहाबाद टोल से कानपुर तक की पर्ची कटाई गई थी। उसके बाद उनकी लोकेशन नहीं मिली। ये खबर है, यानी लगातार कुछ ना कुछ ola uber के जो ड्राइवर है उनके साथ की घटनाएँ जो है वो लगातार इस प्रकार आती रहती हैं। और एक बात साफ है कि जो अपराधी हैं उनके हौसले बुलंद हैं। शायद उनके मन में ये बात बैठ गई है कि ये जो तबका है, चालक तबका, वो भी ऐप एग्रीगेटर कंपनियों का जो है, इनके साथ अगर कुछ भी गलत करेंगे तो उनका बचना बहुत आसान है, उनको, उनको उनका बचना आसान है और साथ ही उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी। शायद इसीलिए लगातार आए दिन कुछ ना कुछ नई घटनाएँ चालकों के साथ होती रहती हैं। आए दिन उनकी गाड़ियां छीनी जाती हैं, मारपीट की घटनाएं सामने आती हैं, लेकिन ये स्थिति गंभीर होती जा रही है और अगर इस पर जल्द से काबू जल्द से जल्द काबू नहीं पाया गया तो निश्चित रूप से आने वाला समय ola uber के लिए और पुलिस के लिए, साथ ही सरकार के लिए भी नुकसानदायक होगा, क्योंकि चालक, हम फिर वही बात कह रहे हैं कि चालक इस लाइन में हो सकता है कि आना बंद कर दें और इसका कितना बड़ा दुष्प्रभाव पड़ेगा ये बताने की आवश्यकता ना मुझे है और ना इसको समझने की आवश्यकता आपको, क्योंकि शायद ये सबको पता है कि अगर चालक नहीं होंगे तो क्या होगा। हम फिर हाजिर होंगे, जब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।